हेलो फ्रेंड्स, मैं बीएनपी आपका फिर से एक बार स्टार्ट टू इन चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके सामने भारत के परिचय के बारे में लाया हूँ, जो कि बहुत सारे क्वेश्चन भारत से संबंधित ग्रुप डी लेखपाल वीडियो में पूछे जाते हैं। उन सारे तमाम क्वेश्चन मैं आपके सामने लाया हूँ, जिससे आप पढ़कर बहुत ही आसानी से इसका जवाब दे सकते हैं। तो आइए चलते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। भारत की स्थिति क्या है? भारत की स्थिति क्या है? भारत की स्थिति उत्तरी गोलार्ध एवं पूर्वी देशांतर में स्थित है। भारत जो है उत्तरी गोलार्ध एवं पूर्वी देशांतर में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन है, भारत की आकृति क्या है? भारत की आकृति क्या है? दूसरा क्वेश्चन, भारत की आकृति क्या है? भारत की आकृति चतुर्कोष्ठी है, चतुर्कोणी है। भारत की आकृति चतुष्कोणी है। भारत का क्षेत्रफल, भारत का क्षेत्रफल, भारत का क्षेत्रफल सब पूरा संपूर्ण जो है उसका क्षेत्रफल मैंने यहाँ पे बताया है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किमी, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है। भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व में कितना है? भारत का जो क्षेत्रफल है जो मैंने ये बताया है वो संपूर्ण विश्व में कितना होगा? भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व में 2.42 प्रतिशत, 2.42 प्रतिशत है। भारत की राजधानी क्या है? आप सभी लोग जानते हैं भारत की राजधानी क्या है, लेकिन कब से प्रारंभ हुई शायद बहुत ही कम ही लोग जानते हैं। तो भारत की राजधानी जो है नई दिल्ली है, सभी जानते हैं, लेकिन लॉर्ड हार्डिंग के समय उन्नीस सौ बारहवें में इसे भारत की राजधानी बनाई गई थी। सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा, सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा क्या है? सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा हिंदी है। हिंदी सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा है। सबसे बड़ी जनजाति क्या है? सबसे बड़ी जनजाति क्या है? सबसे बड़ी जनजाति गौड़ है, जो मध्य प्रदेश में स्थित है। क्षेत्रफल के दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान सभी लोगों को पता होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान क्या है? सातवां। सातवां जो है क्षेत्रफल के दृष्टि से विश्व में स्थान भारत का है। जनसंख्या की दृष्टि में तो सब लोगों को पता होगा, जनसंख्या की दृष्टि में सभी लोगों को पता होगा कि भारत की स्थिति क्या है। जनसंख्या की दृष्टि में भारत का स्थान दूसरा है। विश्व जनसंख्या दृष्टि में, विश्व जनसंख्या दृष्टि से विश्व का स्थान यहाँ पे गलत है, ये भारत का स्थान होना चाहिए।
विश्व जनसंख्या दृष्टि से भारत का स्थान जो है वो प्रतिशत में seventeen point seventy point five प्रतिशत। भारत की अक्षांशीय विस्तार क्या है? भारत की अक्षांशीय विस्तार, भारत की अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश पर है। उसी तरह भारत की देशांतरी विस्तार, यहाँ भारत होना चाहिए, भारती लिखा हुआ है, भारत, भारत की देशांतरी विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट देशांतरी विस्तार है। उत्तर से दक्षिण का विस्तार, उत्तर से दक्षिण का विस्तार, ये है पूरब, ये है पश्चिम, ये है उत्तर और यह है दक्षिण। तो इसकी जो स्थिति है, मतलब कि दूरी है, कितना है? चौंतीस बत्तीस, ये जो है इसकी दूरी, ये दूरी बत्तीस चौदह किमी, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है। उसी तरह पूरब से पश्चिम, उसी तरह पूरब से पश्चिम, पूरब पश्चिम, इसका विस्तार क्या है? इसका विस्तार दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। सबसे पूर्वी बिंदु क्या है? भारत की सबसे पूर्वी बिंदु क्या है? भारत की सबसे पूर्वी बिंदु वालांगू, भारत की सबसे पूर्वी बिंदु इधर जो अरुणाचल प्रदेश है वही है सबसे पूर्वी बिंदु। भारत की सबसे पूर्वी बिंदु अरुणाचल प्रदेश है। भारत की सबसे पश्चिमी बिंदु सकरी गुजरात, भारत की सबसे पश्चिमी बिंदु सकरी गुजरात। और सबसे उत्तरी बिंदु भारत की इंदिरा कॉल जो जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत की सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट या पिग मिलियन पॉइंट जो निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। भारत के दक्षिणी बिंदु भूमध्य रेखा से दूरी आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर, आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दक्षिणी बिंदु जो भूमध्य रेखा से दूर है।
प्रायद्वीपीय भारत मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक Cape Comorin, Cape Comorin Kanyakumari Tamil Nadu में स्थित है। द्वीपों की संख्या, भारत में जो द्वीपों की संख्या है वो कितने हैं? दो सौ सैंतालीस द्वीप हैं। भारत में दो सौ सैंतालीस द्वीप हैं, जो कि दो सौ चार बंगाल की खाड़ी में और तैंतालीस अरब सागर में स्थित है। स्थल सीमा की कुल लंबाई, स्थल सीमा की कुल लंबाई क्या है? स्थल सीमा की कुल लंबाई, स्थल सीमा की कुल लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर स्थल सीमा की कुल लंबाई है। तटीय भाग की कुल लंबाई क्या है? तटीय भाग की कुल लंबाई जो है पचहत्तर सोलह पॉइंट फाइव किमी, सात हज़ार पाँच सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर। मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई क्या है? मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है, इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत की मानक समय क्या है? भारत की मानक समय क्या है? भारत की मानक समय साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर इलाहाबाद के मिर्जापुर से गुजरती है। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो कि इलाहाबाद के मिर्जापुर से गुजरती है। भारतीय मानक समय तथा ग्रीनविच, यहाँ पे ग्रीनविच होना चाहिए, या की जगह च होना चाहिए। ग्रीनविच समय के बीच में अंतर है पाँच घंटा तीस मिनट, पाँच घंटा तीस मिनट। राज्यों की कुल संख्या अट्ठाईस है, आप सभी लोगों को पता होगा। भारत में राज्यों की संख्या अट्ठाईस है और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ है, ये भी पता होगा। तीनों ओर से घिरा, तीनों ओर जल से घिरा भारतीय राज्य, तीनों ओर जल से घिरा भारतीय राज्य क्या है? तीनों ओर घिरा जल से घिरा भारतीय राज्य त्रिपुरा है। तीनों ओर जल से घिरा त्रिपुरा है। सर्वाधिक राज्यों को, सर्वाधिक राज्यों की सीमा को छूने वाला राज्य, सर्वाधिक राज्यों की सीमा को छूने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, जो कि आठ राज्यों को छूता है। सर्वाधिक राज्यों की सीमा को छूने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, जो आठ राज्यों को छूता है। समुद्र तट से लगे राज्यों की संख्या, समुद्र तट से लगे राज्यों की संख्या नौ है। समुद्र तट से लगे राज्यों की संख्या नौ है। हिमालय को छूने वाला राज्य क्या है? हिमालय को छूने वाला राज्य क्या है? हिमालय को छूने वाला राज्य कौन सा है? ये आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है। एक बार मैं फिर से आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ। हिमालय को छूने वाला राज्य, हिमालय को छूने वाला राज्य क्या है? आप क्वेश्चन बॉक्स में इसको बताएँ, कमेंट बॉक्स में।
भारत की प्रादेशिक जल सीमा, भारत की प्रादेशिक जल सीमा बारह समुद्री मील, एक समुद्री मील बराबर होता है एक हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। एक समुद्री मील बराबर एक हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। यहाँ पे किलोमीटर होना चाहिए, किमी, किलोमीटर। भारत के मध्य से गुजरने वाली रेखा क्या है? भारत की मध्य से गुजरने वाली रेखा कर्क रेखा है। भारत के मध्य से गुजरने वाली कर्क रेखा है। कर्क रेखा गुजरती है किन किन राज्यों से? कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है। कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है, जिसमें गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। इसका एक शॉर्ट ट्रिक भी है, इसका एक शॉर्ट ट्रिक भी है जिसे आप बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। इसे गुजरात छम झा मित्र, गुजरात छम झा मित्र, गुजरात गुजरात से गुजरात, राजस्थान हो गया गुजरात, छम, छम में छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश हो गया, छ म, छ से छत्तीसगढ़, म से मध्य प्रदेश, झाब, झाब से झा से झारखंड, ब से बंग, बंगाल, मित्र मतलब मिजोरम और त्रिपुरा। कर्क रेखा पर स्थित शहर रांची है। कर्क रेखा पर स्थित शहर रांची। सर्वाधिक नगरीकृत राज्य क्या है? गोवा। सर्वाधिक नगरीकृत राज्य गोवा है। न्यूनतम नगरीकृत राज्य हिमाचल प्रदेश। न्यूनतम नगरीकृत राज्य हिमाचल प्रदेश। ये सब क्वेश्चन तो आपने पढ़े ही होंगे, बहुत ही आसान था जो आप पढ़ चुके होंगे दोनों क्वेश्चन को, जो कि मैं आपको पिछले वीडियो में ही बता चुका हूँ। सर्वाधिक वर्षा होती है, सर्वाधिक वर्षा होती है मानेसर में जो हिमालय में, जो मेघालय में स्थित है। और न्यूनतम वर्षा होती है कहाँ पे? सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? आप लोग बताएँ, सोचें। सबसे कम वर्षा होती है लेह में, जो कश्मीर में स्थित है। सबसे प्राचीन पर्वत कौन सा है? सबसे प्राचीन पर्वत कौन सा है? अरावली, जो राजस्थान में स्थित है। और सबसे नवीन पर्वत कौन सा है? सबसे नवीन पर्वत कौन सा है? सबसे नवीन पर्वत हिमालय है, जो एक वलित पर्वत है।
भारत का सर्वाधिक पूर्वी भाग कौन सा है? भारत का सर्वाधिक पूर्वी भाग अरुणाचल प्रदेश है, जिसका पुराना नाम नेफे है। नेफे भी कहते हैं, नेफा भी कहते हैं, इसका पुराना नाम। आपके सामने ये भारत के परिचय हैं, जो ग्रुप डी में बहुत ही बार पूछे गए हैं और लेखपाल में भी इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें और इस क्वेश्चन का आंसर देना ना भूलें। तो मैं आपके पास इसी तरह तरह से वीडियो भेजता रहूँगा अच्छे अच्छे, जिससे आप आसानी से पढ़ के लेखपाल के लिए, ग्रुप डी के लिए आप याद करके इसका सिलेक्शन कर सकते हैं। धन्यवाद।